नमस्कार। बिहार में प्रशांत किशोर की पदयात्रा से अब ऐसा लगने लगा है कि बिहार की में मुख्य राजनीतिक पार्टियाँ चिंतित होने लगी हैं। अब जिस तरह से राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने पत्र लिखकर कहा है कि ऐसी सूचना उन्हें मिली है कि कुछ उनके समर्थक और कार्यकर्ता जो है वो जनसुराज में यानी प्रशांत किशोर की जो संस्था है या उनका जो संगठन है या संभावित जो जिस नाम से पार्टी बनने वाली है, उसमें वो शामिल हो रहे हैं, कहीं ना कहीं वो जुड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर के साथ जा रहे हैं। तो इसको लेकर जिस तरह से प्रदेश अध्यक्ष राजद के जगदानंद सिंह ने पत्र लिखा है और मीडिया को दिया है और मीडिया में अब इस बात को लेकर चर्चा शुरू हो गई कि क्या प्रशांत किशोर जो कह रहे थे कि अगले विधानसभा चुनाव में यानी 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव में कहीं कोई करिश्मा करेंगे, सत्ता परिवर्तन करेंगे, उनकी सरकार बनेगी, दो हज़ार दो सौ तैंतालीस विधानसभा में से दो दो सौ बयालीस भी नहीं लड़ेंगे, यानी दो सौ तैंतालीस ही लड़ेंगे। तो क्या अब ये जो उनकी बात थी अब वो कहीं ना कहीं वो कारगर साबित हो रही है? क्या कहीं ना कहीं उससे मुख्य धारा की पार्टियाँ जो हैं, मुख्य धारा के जो दल हैं वो चिंतित हैं, इसको लेकर वो कहीं ना कहीं वो मोर्चाबंदी करेंगे और कहीं ना कहीं इसको लेकर के वो आग बबूला होंगे, कहीं ना कहीं वो अपनी उत्तेजना प्रकट करेंगे। और आज जिस तरह से पत्र शामिल किए गए, जिस तरह से आज पत्र दिए गए हैं और जिस तरह से पत्र में बताया गया है, उससे ऐसा लगता है कि यह कोई छोटी घटना तो नहीं है। वो आज जो पत्र जारी किया गया है उस पत्र में लिखा गया है, प्रिय साथियों, आए दिन प्रायः सभी जिलों में ऐसा देखने को मिला है कि हमारी पार्टी के कार्यकर्ता नेता जनसुराज पार्टी में सहयोगी सदस्य बन रहे हैं, जो चिंता का विषय है। विदित हो कि जनसुराज पार्टी एक राजनीतिक पार्टी है। इसके संस्थापक श्री प्रशांत किशोर उर्फ प्रशांत किशोर पांडे जी हैं। यह पार्टी भारतीय जनता पार्टी एवं देश के धर्मावलंबी लोगों के द्वारा संचालित तथा वित्तीय पोषित है, अर्थात भारतीय जनता पार्टी का बी टीम है। आप सभी साथियों से अनुरोध है कि ऐसे लोगों के बहकावे में न आवें। उनकी मंशा राष्ट्रीय जनता दल को कमज़ोर करने और भाजपा की शक्ति को बढ़ावा देने की है। जिन साथियों को आदरणीय श्री लालू प्रसाद जी का सामाजिक न्याय और सांप्रदायिक सौहार्द एवं बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, महात्मा गांधी, डॉक्टर पेरियार, महात्मा ज्योतिराव फुले, जननायक कर्पूरी ठाकुर, लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी के विचारों से वास्ता है, वो दल विरोधी काम न करें, अन्यथा दल उन पर समुचित कार्रवाई करेगी। राष्ट्रीय जनता दल बिहार प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह। और तारीख जो है वो छः सात दो हज़ार चौबीस। तो इससे पत्रांक जो है तीन सौ इकतालीस। अब इससे यह लग रहा है कि यह चिंता जो है वो बहुत गहरी होती जा रही है कि जनसुराज वाले प्रशांत किशोर जिस तरह से पिछले 18 महीने 17-18 महीना से कई ज़िलों में वो अपनी पदयात्रा पूरा कर चुके हैं और अगले साल के कुछ महीने तक यानी 25 के कुछ महीनों तक उनकी पदयात्रा जारी रहेगी और लोगों से जिस तरह से मिल रहे हैं, बिहार की बदहाली के लिए जिस तरह से पिछले सरकारों को कोस रहे हैं, उनकी उनकी मंशा को जाहिर कर रहे हैं, उनके जिस तरह से लूट खसोट किया गया उसके बारे में बता रहे हैं। एक तरह से पचहत्तर साल के बिहार के पूरे इतिहास को बता रहे हैं, खासकर लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार के कार्यकाल में जिस तरह की जो धोखाधड़ी हुई, जो पलायन बढ़ा, जो विस्थापन को लेकर कोई चिंता नहीं की गई, कोई उद्योग कल कारखाने नहीं खुले, नौकरी को लेकर वो बता रहे हैं। तो अब यह लग रहा है इस तरह से पत्र जारी करने के माध्यम से, पैड पर इस तरह से जो है अपनी बात रखने के माध्यम से अगर जगदानंद सिंह आगे आए हैं तो कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर के दल में या उनके संगठन में जनसुराज में अभी सबसे पहले और अभी तक जो लोग आ रहे हैं वो लग रहा है कि राजद के और राज राष्ट्रीय जनता दल और लालू प्रसाद यादव की पार्टी के समर्थक अधिक हैं। नहीं तो यह पत्र लिखे लिखने की इतनी जल्दबाजी नहीं होती और बाध्यता भी नहीं होती और कहीं ना कहीं से इस तरह की सूचना आ ही रही होगी, तभी प्रदेश अध्यक्ष इस तरह के पत्र लिखने को बाध्य हुए। तो इससे अब लग रहा है कि आने वाले समय काल में जिस तरह से राजद के खिलाफ प्रशांत किशोर खूब बोल रहे हैं, बोलने के लिए तो सबके बारे में बोल रहे हैं, लेकिन इस पत्र में भी जगदानंद सिंह जी कह रहे हैं कि भाजपा की बी टीम, यानी प्रशांत किशोर भाजपा की बी टीम के तौर पर काम कर रहे हैं और वह जो है राजद को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो इससे जो भी हो, लेकिन अब यह साफ दिख रहा है कि दोनों दलों के बीच में मोर्चाबंदी होगी और मोर्चाबंदी एक उधर से वो अपने पक्ष में कुछ बात रखेंगे और ये अपने पक्ष में कुछ बात रखेंगे और दोनों में बयानबाजी तेज होगी। इसके पहले भी जिस तरह से राजद के मुख्य प्रवक्ता जो हैं शक्ति यादव ने प्रशांत किशोर को लेकर काफ़ी कुछ कहा था, हालाँकि उस पर उन्होंने कोई टिप्पणी नहीं की थी या टिप्पणी की होगी भी तो उस तरह से, क्योंकि प्रतिदिन कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, वो टिप्पणी नहीं देखी गई होगी या फिर नहीं सुनी गई होगी या वो वायरल नहीं हुई होगी। लेकिन जिस तरह से शक्ति यादव ने कहा था प्रशांत किशोर को लेकर, और अब जो है प्रदेश अध्यक्ष जो है खुद मैदान में आ गए हैं और प्रशांत किशोर के खिलाफ बोल रहे हैं और यह भी कह रहे हैं कि अगर राजद के कोई भी कार्यकर्ता, कोई भी पार्टी नेता छुटभैये ही सही अगर उनके पक्ष में जाते हैं और प्रशांत किशोर और जन सुराज से कहीं जुड़ते हैं तो उनके खिलाफ खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो ये कार्रवाई जो होगी, इससे साफ झलक रहा है कि प्रशांत किशोर या तो अपने मकसद में कामयाब हो रहे हैं और आने वाले समय काल में संभव है कि उसमें जदयू के भी पार्टी नेता, पार्टी समर्थक जुड़ें, क्योंकि जदयू की तरफ से हालाँकि इस तरह के कोई पत्र जारी नहीं किए गए हैं, लेकिन जदयू नेता जो भी हों बताते हैं कि उन प्रशांत किशोर को वो गंभीरता से नहीं लेते हैं। यहाँ तक कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी कहा कि उनको जो करना है वो करते रहें, उन सब पर कौन ध्यान देता है। तो नीतीश कुमार पर भी हमलावर हैं, लालू प्रसाद यादव पर भी हमलावर हैं। ठीक है कि तेजस्वी यादव पर और लालू परिवार पर कुछ ज़्यादा हमलावर हैं, ऐसा दिखता भी है, क्योंकि उन्होंने भी जो है वो उस परिवार ने भी लगभग पंद्रह साल तक बिहार प्रशासन किया, लगभग उन्नीस बीस साल नीतीश कुमार भी पूरा करने जा रहे हैं। नीतीश कुमार को भी ले लेकर हमलावर हैं, परिवारवाद को लेकर बोल रहे हैं, बिहार की बदहाली पर लगातार बोल रहे हैं। इन नेताओं के माध्यम से कुछ कल कारखाने नहीं खोले गए, कल कारखाने यहाँ नहीं लाए गए, तो उस तरह से कोई औद्योगिकरण नहीं हो हुआ, कोई इंडस्ट्री नहीं लगाई गई। अब इस तरह के तमाम चीज़ें शिक्षा को लेकर है, बेरोजगारी को लेकर है, पलायन है, डिग्रियों को लेकर है, जिस तरह की यहाँ की डिग्री है उस तरह से उस डिग्री बाहर में वो उस तरह से सही ढंग से काम नहीं करती है। तो इतने मुद्दे हैं प्रशांत किशोर के पास और लगातार पिछले सत्रह अठारह महीने से बोल रहे हैं और और उसमें जो उनके समर्थक जुड़ते हैं उन पर कार्रवाई का एक्शन लेने की बात कहना यह छोटी घटना नहीं है। और अब लग रहा है कि अगर इस पर प्रशांत किशोर कुछ बोलते हैं तो राजद की तरफ से भी कुछ उन पर हमला हमला किया जाएगा, जुबानी हमला किया जाएगा। और चुनाव के माहौल में अब ऐसा लग रहा है कि अगर इसमें थोड़ी सी भी सच्चाई है तो यही कहा जाएगा, प्रशांत किशोर के माध्यम से यही कहा जाएगा कि उनकी पदयात्रा कहीं ना कहीं सफल हो रही है। और आखिर उनकी पार्टी में या या उनके संगठन में जाएंगे भी लोग तो कहाँ से जाएंगे, क्योंकि अगर वो कह रहे हैं कि हम सत्ता परिवर्तन करेंगे तो उसी हिसाब से अगर उनको वोट मिलेंगे, उनके हिसाब से उनके पक्ष में मतदान होंगे, तो उसके समर्थक या तो भाजपा के समर्थक होंगे या जदयू के समर्थक होंगे या राजद के समर्थक होंगे या लेफ्ट पार्टियों के समर्थक होंगे, इन्हीं में से तो कोई होंगे। वो तो उत्तर प्रदेश, दिल्ली और मध्य प्रदेश और तमिलनाडु के वोटर्स तो होंगे नहीं। तो ऐसे में जब यह सूचना मिली राजद के प्रदेश अध्यक्ष को और उन्होंने इस तरह से पत्र लिखा और वो पत्र मीडिया में भी आ गया और उसको लेकर अब तमाम तरह की बात उठ रही है, बहस चल रही है। तो प्रथम कदम में तो ऐसा दिख रहा है कि कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर जो अपने पक्ष में जो समर्थक बना रहे हैं, जो अपने पक्ष में समर्थन जुटा रहे हैं जुटा रहे हैं, उसमें राजद के कार्यकर्ताओं और सपोर्टरों को तोड़ने में या कुछ अपनी तरफ आकर्षित करने में सफल हुए हैं। और इसको यह भी सही है कि प्रशांत किशोर की इस मुहिम को चाहे जो कुछ भी कहें, राजद इसको किसी रूप में बर्दाश्त नहीं करेगा और उनके खिलाफ भी इस रूप में संभव है कि जनसुराज के कुछ समर्थकों को और कुछ जो नेता हैं राजद अपनी ओर खींचने के लिए प्रयास करेगा। नमस्कार।